नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Akash, welcome to plant Caregiver. तो ये है ड्रैगन फ्रूट का प्लांट और अब इसकी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग का सीज़न स्टार्ट होने वाला है। तो मैंने सोचा कि इसे प्रून कर देता हूँ। जब आप इसे प्रून कर देते हैं तभी इस पौधे पर जो है वो नई नई फ्लावर बर्ड्स आना स्टार्ट होता है।
ग्लव्स पहने थे।
तो इसे इस टाइम पर आप ज़रूर ही प्रून करिएगा।
अंदर फिर।
और ये एक टीन के कंटेनर में लगा हुआ है, इसलिए इसे एक दूसरा कंटेनर भी देना है ताकि इसे अच्छे से पोषक तत्व मिल जाए। क्योंकि ये कंटेनर टीन का था, इसलिए जो है वो ये गलने भी लगा था, वाटरिंग इस पर प्रॉपर हो नहीं पाती थी। तो मैंने सोचा कि इसे एक बड़ा सा कंटेनर दे देता हूँ। पौधे को जब भी आप रिपॉट करते हैं तो जो इसका पहला कंटेनर होता है उससे दो से तीन इंच बड़ा कंटेनर ही लेना चाहिए, क्योंकि ये काफ़ी सालों से इसमें लगभग दो तीन सालों से लगा हुआ था, तो इसकी रूट ये पूरी तरह से बाउंड हो गया था। तो ये मैंने लिया गार्डन सॉइल और काउडंग कंपोस्ट का मिक्सर। तो cow dung compost ड्रैगन फ्रूट के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। इसके अलावा मिट्टी को और उपजाऊ बनाने के लिए मैंने एग्रीकल्चर जिप्सम और ये एप्सम सॉल्ट लिया है। एप्सम सॉल्ट फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण में मदद करता है, जिससे आपका पौधा हरा भरा हो जाता है। पौधों का रूट सिस्टम भी अच्छा होता है और जब आपका पौधा हेल्दी रहता है तभी वो उस पर अच्छी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती है। तो एप्सम सॉल्ट के कुछ दाने आपको सॉइल मिक्स में ज़रूर ही डालने चाहिए। इसके अलावा सैंड भी मैंने अलग से थोड़ी सी मिक्स कर दी है, क्योंकि मेरी सॉइल जो है वो पहले से ही सैंडी थी। और ड्रैगन फ्रूट की जब मैंने कटिंग किया है तो जो कटिंग मुझे मिली है उन्हें भी मैं ग्रो कर लूँगा। और हाँ, ड्रैगन फ्रूट की कटिंग आपको उस पौधे से लेनी चाहिए जिसमें कम से कम एक बार फ्रूटिंग की हो, ताकि आपको अच्छा रिज़ल्ट जल्दी देखने को मिले। और इसे आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं अगर आपके एरिया में ड्रैगन फ्रूट नहीं मिलता है और ऑनलाइन आप परचेस नहीं करना चाहते हैं तो मार्केट से जो ड्रैगन फ्रूट लाते हैं उसके बीज से भी ये हंड्रेड परसेंट ग्रो हो जाता है। बस फ्रूटिंग आपको थोड़ी सी लेट मिलेगी, लगभग पाँच साल उसमें जब आप सीड से ग्रो करते हैं फ्रूटिंग में लग जाते हैं। इसके अलावा जब कटिंग से ग्रो करते हैं तो अगर आपने बहुत अच्छे पौधे से कटिंग ली है तो वो एक साल में या फिर पाँच महीने में भी फ्रूटिंग स्टार्ट कर देता है। लेकिन अगर आपने पौधे, उस पौधे से कटिंग ली है जिसमें कभी फ्रूटिंग हुई ही ना हो तो कम से कम दो साल में तो इस पौधे पर फ्रूटिंग होने ही लगती है। अभी तो फ़िलहाल ये ऐसे ही लगा हुआ है। अब इस पर इसे चढ़ाने के लिए आर्च वगैरह भी लगाना पड़ेगा, लेकिन आप देख रहे हैं ये जो है वो दीवार के साइड में है तो कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसकी ये जो ब्रांचेस हैं वो ऐसे ही हैंग होगी, तो ये एक फ़ायदा होता है अगर आप इसे दीवार के साइड में लगाते हैं। लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत स्टिक वगैरह लगा दिया जाएगा, थोड़ी बहुत और प्रूनिंग कर दी जाएगी अगर इस पर जो है वो कटिंग करने के बाद जो है वो फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो थोड़े दिनों बाद, एक दो महीने बाद फिर से इस, इसकी कटिंग कर दी जाएगी ताकि ये अब जो है वो फ्रूटिंग स्टार्ट कर दे, क्योंकि दो साल हो गए हैं और इसमें अभी तक जो है वो फ्रूट नहीं दिए हुए हैं। इसके अलावा जल्द ही मैं कुछ और dragon fruit plant online purchase करने वाला हूँ। एक बहुत ही अच्छी ऑनलाइन नर्सरी मुझे देखने को मिली है, फ़िलहाल अभी नाम याद नहीं आ रहा है, जल्द ही उसका अनबॉक्सिंग वीडियो मैं आपके साथ ज़रूर ही शेयर करूँगा। तो देख सकते हैं जिसकी कटिंग मैंने नहीं किया था उसकी भी मैंने कटिंग कर दी है। तो अगर आपके पास भी ड्रैगन फ्रूट हो तो आप भी इस टाइम इसकी कटिंग कर सकते हैं। थोड़ी बहुत कंपोस्ट भी ऐड कर सकते हैं ताकि जल्दी आपको ड्रैगन फ्रूट देखने को मिले। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक ड्रैगन फ्रूट प्लांट अपने गार्डन में नया ऐड किया हो तो इसे ज़रूर ही ऐड कर लीजिएगा। सीड से ग्रो करिएगा, कटिंग से ग्रो करिएगा या फिर नर्सरी से ही परचेज़ करके ले आइएगा। मैंने जब इसे नर्सरी से परचेज़ किया था तो मुझे हंड्रेड रुपीज़ में देखने को मिला था। तो हो सके तो कहीं पर लगा हो कटिंग मांग कर ही ले आइएगा, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट कटिंग से ग्रो होने वाला पौधा होता है। तो ज़रूर लगाएँ ड्रैगन फ्रूट अपने गार्डन में। सौ रुपये में इसका एक फ्रूट हमें देखने को मिलता है।